चैजय श्री कृष्णा दोस्तों बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल मालती शर्मा पर दोस्तों बच्चों, महलाएं स्वभाग्या लक्ष्मी होती हैं, घर को स्वारने वाली और मकान को स्वर्ग बनाने वाली महलाएं ही तो होती हैं और घर को नर्क बनाने वाली भी महलाई ही होती हैं जो अपनी कुछ आदतों की वज़ा से अच्छे भले घर को नर्क बना देती हैं यदि आप अपनी कुछ आदतों को सुधार लेती हैं तो किस्मत आपके पती की बदलेगी किस्मत आपके बेटे की बदलेगी आज के वीडियो में मैं आपको तीन चीजों के बारे में बताऊंगी उन तीन चीजों को एक स्थान पर रख देना है कोई पूजा पाट नहीं करना कोई जादू टोना नहीं करना सुक समरिदी से भर जाएगा आपका घर पर उन चीजों को जानने से पहले जो बंधू मेरे च जिनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर ले और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूले ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफकेशन सब से पहले आपको मिले दोस्तों बच्चों महलाओं की अक्सर आदत होती है खाना बनाते वक्त है एक कटोरी को ले कर पडोसी के घर पहुंच जाती है और नमक ले कर वापिस आ जाती है इस आदत को आज से ही बदल दीजिए जहां एक पैकेट घरमें नमक ले के आते हो वहीं आज से दो-तीन पैकेट एकठे नमक लेकर आएं, कोई ज्यादा महंगी चीज नहीं है, स्टॉक में हमेशा नमक रखेंगे, नमक की अवस्था अपने घर में हमेशा अच्छी रखें, नमक को अपनी किचन में एक सूखी, साफ, सुतरी, अच्छी जगा पर कांच के जार में भर कर रखें, नमक और च तील या लोहे के जार में ना रखें, शुकरवार के दिन जार को नमक से भर दें, और फिर उसे इस्तेमाल करें, लेकिन इंतजार ना करें, नमक खतम होने का, जैसे ही अगला शुकरवार आए, जार में जितना नमक खतम हो जाए, उसको उतना फिर से उपर तक भर दें, इत गर तो आपका ऐसे ही सुख समरिदी से भर जाएगा अपनी इस आदत को आज से ही बदल दे इस से घर में नमक कभी खतम ही नहीं होगा और अगर नमक मांगने कोई आ जाए तो उसको नमक देना भी नहीं घर में भी किसी के मांगने पर नमक को उसके हाथ पर सीधे सीधे नहीं देना नमक को हमेशा कटोरी में डाल कर देना चाहिए इस बात का भी ध्यान रखें कि नमक कभी जमीन पर गिरना नहीं चाहिए हल्दी या मिर्च वाले चमच से भी कभी नमक ना निकाले नमक के जार में अलग से एक सूखा हुआ चमच यूज करें नमक एक दम साफ सुथरा और शुद रहना चाहिए अब बात करते हैं एक खास उपाय के बारे में किसी भी मास के शुकल पक्ष के शुकरवार के दिन इस उपाय को करना है एक स्वच कांच का जार ले तीन बड़े टुकड़े मिश्री के लेने हैं कटिंग वाली मिश्री नहीं लेनी बाएं हाथ से गिलास पकड़े उत्तर दिशा की तर्फ मूँ करके अपनी किचन में खड़े हो जाए और सीधे हाथ से एक एक टुकड़ा मिश्री का गिलास में डाले उसके बाद उसी गिलास में तीन चुटकी हल्दी मातारानी का नाम लेकर उसी गिलास में डाल दे हल्दी स्टॉक वाले पैकेट से ले यूज करने वाली हल्दी गिलास में ना डाले उसके बाद गिलास को अक्षत से उपर तक भर दे चावल साबुत होने चाहिए उपर से किसी कटोरी से ढख कर किचन में ही किसी सुरक्षत अच्छे साफ सुथरे स्थान पर अपनी किचन के पूरव या उत्तर की तरफ ऐसी जगा पर रख दें जहां पर सब की नजर पढ़ती रहे आप किचन में आते जाते उस गिलास को देखे जहां पर भी इस गिलास को रखे वो स्थान आपके सिर से उंचा होना चाहिए सिर से नीचे नहीं किसी परकार की गंदगी उसके आसपास नहीं होनी चाहिए पूरे तीस दिन इस गिलास को वैसे ही रखा रहने दे और तीस दिन के बाद इस पूरे समान को किसी पेड़ पौदे में अच्छी साफ सुतरी जगा देखकर डालाएं या जल में विसरजित कर दें और फिर शुकलपक्ष के शुकरवार के दिन पुनहा इस गिलास को वैसे ही भर कर रखें तीन मीने तक इस पर्योग को करें और संभव हो तो पूरा साल इस पर्योग को दोहराते रहें इस उपाय को करने से आपके घर में जादू होगा हर सपना पूरा होगा, घर में सुख समरिदी आएगी, आपके परिवार में खुशियों का महौल होगा, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ एक अच्छी बात के साथ, जै जै शिरी राधे